दोस्तों UPSC के दोरा थोड़ी देर पहले एक छोड़ा सा important notification दिया गया है अगर आप लोगोंने UPSC का जो prelims का form भरा है तो उसमें आप लोगों लगता है कि आप लोगों सेंटर चेंज करना चाहिए तो आप लोगों सेंटर चेंज करने के लिए UPSC के दोरा notification दिया गया है यह basically prelims और जो Indian Forest Officer है उसके लिए आप लोग के लिए applicable है आप लोग अपना सेंटर का choice जो है वो change कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर आप लोग इसको open करेंगे तो यह कुछ ऐसा PDF आप लोग के सामने खुल कर आएगा मैं इसको दूसरी विंडो में आप लोगो दिखाता हूँ जहाँ पर आप लोग अच्छे से इसको देख पाएंगे क्योंकि यह 10 October जो date दीगी थी वो revise calendar के एसाब से दिया गये था मैंने एक वीडियो भी आप लोग के लिए बनाई थी कि जिसमें कौन-कौन सी date अभी change करकर एक नया calendar आए UPSC का जिस किजी ने नहीं देखिये वो देख लेना इस वीडियो के नीचे उसका link दे दूगा तो यहाँ पर सब एक्जाम के लिए date चेंज के गए थी recently अभी तो UPSC के प्रिलिम्स के जो date रखी हुई है वो है यहाँ पर 10th October तो 10th October को जो एक्जाम होने वाला है तो उसके चलते एक्जाम में जो है कुछ चेंज के जा रहे है बिसिकली सेंटर में इसमें कुछ नए सेंटर एड किये इन के द्वारा चार एडिसलन सेंटर देखने को मिलेंगे अलमोरा उतराखंड, सिरिनागर उतराखंड, नासिक महरास्टरा, सूरत गुजरात, कुछ यह सेंटर लेकर 26 से लेकर 30 जुलाई तक है साम 6 बजे तक, यहने का मतलब यह कि दो फेस में आप लोगो चांस दिये जाएगा, कि आप लोग यहाँ पर सेंटर चेंज कर सकते हैं, पहला फेस बारे से 19 तक रहेगा, मैं आप लोग को यहाँ पर सेंजेशन यह दूँगा, कि 12 से 19 वाल .nik.in ठीक है, तो यह वाली वेबसाइट है, जिस पर आप लोग जाकर यह चेंज कर सकते हैं, सारी डिटेल आप लोगो मिल जाएगी होँ आप, तो बेसिकली इसके इसाब से आप लोग देख लिजेगा, बाकी और कुछ नहीं चेंज किया गया है, बाकी जो भी नोडिफिक 19 जुलाई है, और दूसरी 26 से लेके 30 जुलाई है, तो इसमें ही आप लोग को करना है, जो भी आप लोग को अगर सेंटर एविलेबिल रहता है, तो यह थी एक छोड़ी से इंफोर्मेशन, बाकी अच्छे से लगे रहे हैं, जो भी आप लोग प्रिपेशन करने हैं, रिव प्रिष्ट और वी ऌ